नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रत्येक माह में कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को कालाष्टमी का व्रत किया जाता है। कालाष्टमी को भैरवाष्टमी के नाम से भी जाना जाता है। ये तिथि भगवान काल भैरव को समर्पित होती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार भगवान भैरव शिव जी के ही रुद्र अवतार हैं। उन्हें काशी का कोतवाल कहा जाता है। भाद्रपद मासिक कालाष्टमी साल 2021 में 30 अगस्त 2021 को है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अष्टमी की तिथि क्या रहेगी, पूजन की विधि क्या है, निशिता काल पूजा का समय क्या रहेगा और क्या रहेगा चंद्रोदय का समय। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी मासिक कालाष्टमी व्रत की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। भगवान काल भैरव के अष्ट स्वरूप हैं। इनमें से गृहस्थ जीवन जीने वाले साधारण जन को बटुक भैरव की आराधना करनी चाहिए। ये भगवान भैरव का सौम्य रूप है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जो भी भगवान भैरव के भक्तों का अहित करता है उसे तीनों लोक में कहीं भी शरण प्राप्त नहीं होती। उनकी पूजा से नकारात्मक शक्तियां, भय और शत्रुओं से मुक्ति प्राप्त होती है। तो आइए जानते हैं कि कालाष्टमी व्रत की पूजन विधि क्या है। कालाष्टमी के दिन व्रती को ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त हो जाना चाहिए और स्वच्छ वस्त्र धारण करना चाहिए। उसके पश्चात व्रत का संकल्प लेना चाहिए। अब मंदिर की साफ सफाई करके भगवान के सामने दीपक प्रज्वलित करें। काल भैरव भगवान के साथ भगवान शिव की भी विधि विधान से पूजा करनी चाहिए। इसके बाद पूरे दिन व्रत रखें और शाम को पुनः पूजन करें। भगवान काल भैरव के समक्ष धूप दीप प्रज्वलित करें, विधि विधान के साथ पूजा करें और जलेबी आदि का भोग अर्पित करें। वहीं पर बैठकर भैरव चालीसा का पाठ करें। पाठ पूर्ण हो जाने के पश्चात आरती करें। भाद्रपद मासिक कालाष्टमी का व्रत साल 2021 में 30 अगस्त 2021 दिन सोमवार को है। भाद्रपद कृष्ण अष्टमी तिथि का प्रारंभ होगा 29 अगस्त की रात ग्यारह बजकर पच्चीस मिनट पर और समाप्ति होगी 30 अगस्त की रात एक बजकर उनसठ मिनट पर। निशित काल पूजा का समय रहेगा 30 अगस्त 2021 दिन सोमवार को रात के ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से बारह बजकर चवालीस मिनट तक। पूजा के लिए कुल अवधि रहेगी 45 मिनट की। वहीं 30 अगस्त 2021 दिन सोमवार को चंद्रोदय का समय रहेगा रात के ग्यारह बजकर पैंतीस मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।